भारत के संसदिय लोक तंत्र का एक काला ध्याय आज से ठिक पचास स्वर्श पूर आज की दिन ही देर रात्री में हुआ था लोक तंत्र को पूरी तरह समाप्त करने की साजी स्रची थी। कॉंग्रेस में चेहरे बदले होंगे लेकिन उसका चरित्र उसके हाव वहाव आज भी वही हैं भारत के संसदिय लोक तंत्र का एक काला ध्याय आज से ठिक पचास स्वर्श पूर आज की दिन ही देर रात्री में हुआ था जब कॉंग्रेस की ततकालिन सरकार ने भारत के संविधान का गला घोंडते वे लोक तंत्र को पूरी तरह समाप्त करने की साजी स्रची थी 25 जून 1975 रात के अंधेरे में स्रीमती इंद्रा गांधी जी के नित्रुत्व में कॉंग्रेस की सरकार ने कैसे भारत के लोक तंत्र को नश्ट करने का प्रियास किया था उस समय के सभी विपक्सी दलों की नेताओं को उसमें से तल बहरी बाचपेई जी से मौरार जी देसाई जी से जैप्रकास नाराण जी से लाल किष्णा डवानी जी और विपक्स के सभी नेताओं को बंद करके लोक तंत्र के गले को पूरी तरह घोटने का प्रियास किया था आज जब पचास वर्ष के उपरांद हम इमर्जंसी की उन यादों को स्मन करते हैं तो स्वाभाई कुरूप से कॉंग्रेस में चेहरे बदले होंगे लेकिन उसका चरित्र उसके हाओ वहाओ आज भी वही हैं जो 1975 में एक बरबर चेहरा उस समय में कॉंग्रेस पार्टी का देखने को मिला था कैसे उन्होंने समिधान की मूल आत्मा कही जाने वाली प्रेम्बल में संसोधन करके उसकी आत्मा को नश्ट करने का प्रियास किया था कैसे कॉंग्रेस ने उस समय देश के नागरिकों के मौली कदिकारों को पूरी तरह प्रतिवंदित कर दिया था कैसे न्यायले के अधिकारों को कॉंग्रेस पार्टी ने उस समय में बंधग बना के रख दिया था और आज भी कॉंग्रेस पार्टी में बले ही नेत्र तो बदला हो लेकिन उसका चेहरा बदला हो लेकिन चरित्र तो उसका आज भी वही है यह लोकतंत्र की दुहाई देते हैं लेकिन भारत के बाहर जाकर के भारत के लोकतंत्र को कड़गरे में खड़ा करते हैं भारत की चुनाव प्रणाली पर प्रस्न चिन्र खड़ा करते हैं भारत के बाहर जाकर के भारत को और इसके लोकतंत्र को कोशते हैं भारत के अंदर हर चुनाओं की प्रक्रिया में बाधा पैदा करके एबियम पर अपने अकर्मनेता का दोस्त थोपने का प्रियास करते हैं एक तरह कॉंग्रेस का यह ताना साही पूर्ण रवया जिसने आज से नहीं या 1975 में ही नहीं आजादी के ततकाल बाद समिधान अंगेकार करने के मातर दो वर्ष के अंदर ही देश के समिधान में संसोदन करके धरा 370 को उसमें जवरन डाल करके देश के अंदर देश के एक खंड़ता को चुनोती देने वाली धरा 370 को डालने का प्रियास किया था इसके उपनान्त भी समय समय पर कभी मीडिया पर प्रतिवंदित करके कभी अन्य तरीके से प्रत्यक्स और प्रत्यक्स रूप से लोग लग दोग तंदर के सभी अस्तंबों को कमजोर करने का प्रियास किया था 1975 25 जनवरी 1975 उसकी प्राकाष्टा के रूप में इस देश ने और दुनिया ने देखा था 1975 की मरजन्सी की घटना के 50 वर्स पूरे हो रहे हैं 1975 में देश के लोग तंदर को बचाने के लिए सम्विधान को फिर से बहाल करने के लिए नागरिक अधिकारों की रक्सा करने के लिए जिन लोगोंने जेल की यात्माओं को सहा था जिन लोगोंने उस काल घंड में लोक तंतर के लिए अपना सरवस्तु नेचावर करने का कारे किया था हमें आश्चरे होता है कि उनकी वर्तमान पीड़ी उसी कॉंग्रेस की गोद में बैट करके देश को फिर से कॉंग्रेस की ताना साही और लोक तंतर बिरोधी समिधान बिरोधी तंग दायरे की और धकेलने का कुछित प्रियास कर रही है कॉंग्रेस आज भी उसी रास्ते पर चल लई है और उसी का पेड़ाम है जहां भी कॉंग्रेस नित्रत्व की सरकारे है उनका रविया उनके कारेपणाली उनके द्वारा के जाने वाले किर्थे इस बात के उधारन प्रस्तुत करते हैं उनके जो सहयोगी है बंगाल में टीमसी है केरल के उनके सहयोगी है या तमिल नाडु के उनके सहयोगी है या कॉंग्रेस नित्रुत्व की सरकारें जहां कारे कर रही है उनकी कारेपद्दती को आप देखे जो लोग जनता को गुम्रहा करके संभिधान के नाम पर संसत की कारवाई को बाधित करने का प्रियास कर रहे है वे लोग कभी अपने गिरेवान में भी जहांके देखें क्या उन्होंने सही माईने में संभिधान का पालन किया था क्या ये सच नहीं कि देश की संसत में कॉंग्रेस के एक वरिष्टनेता ने वहाँ पर जिस प्रकार का आचन किया था एक बिल को संसत के फ्लोर पर ही किस तरीके से अपमानित करने का काम किया था वहाँ फाड़ने का काम किया था एक आच किसी चुपा हुआ है या अन्यनेक ऐसे किर्टे जिसने लोकतंत्र को कमजोर किया है और लगातार देश के लोकतंत्र को कमजोर कर रही है एक कॉंग्रेस को या देश कभी माफ नहीं करेगा कॉंग्रेस पार्टी को और कॉंग्रेस की इस पाना साही में प्रत्यक्स और प्रत्यक्स रूप से सहभागी बने उन सभी राजनितिक दौलों को भी जिनोंने जिनका उदै ही देश के अंदर कॉंग्रेस के खिलाब लोक तंत्र को बचाने के लिए हुआ था आज वे कॉंग्रेस की गोदी में बैठ करके जिस तरीके का आचन कर रहे हैं यह देश और इस देश की जनता उसे किसी भी इस्तिति में स्विकार नहीं करेगी कॉंग्रेस को और कॉंग्रेस के इन सभी सहयोग्यों को जिनोंने लोक तंत्र को कमजोर किया है समिधान के प्रापधानों को समय समय पर मानने से इनकार किया है इसके लिए आज इमर्जंसी की पचास सु वर्स पूरे होने पर इन्हें देश की जंता से माफी मांगनी चाहिए अपने स्कृति के लिए और अपने न केवल चेहरे को बलकि चरित्र को देश के लोकतंत्र के लिए अपने आपको तयार करना चाहिए